दोस्तों, स्वागत है आपका Amplifier World चैनल में। और आज दोस्तों हम बात करेंगे स्पीकर प्रोटेक्शन। जी हाँ, स्पीकर प्रोटेक्शन ऐसा जिसमें कि आप थर्मल प्रोटेक्शन आसानी से ऐड कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, स्पीकर आउटपुट से जो हमें एम्पलीफायर से जो स्पीकर आउटपुट मिलता है वो लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ की है और यहाँ पर एक रिले बनाई है। ये रिले हमारी 12 वोल्ट डीसी से ऑपरेट होने वाली रिले है और ये रिले का कॉइल है। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि रिले के कॉइल में तीन पॉइंट्स होते हैं। पहला तो एक कॉमन होता है जिसे पोल कहते हैं, एक नॉर्मली कनेक्ट और दूसरा नॉर्मली ओपन। यानी कि जो नॉर्मली ओपन होता है जिसमें हमें कंटिन्यूटी नहीं मिलती है पोल के साथ, उस उस पॉइंट के साथ हमें स्पीकर लगाना होता है। तो देखिए, स्पीकर का आउटपुट हमें वहाँ से लेना है, ये स्पीकर लगा दिया और स्पीकर का एक टर्मिनल ग्राउंड से डायरेक्टली जुड़ा हुआ होता है जो कि एम्पलीफायर का ग्राउंड होता है। अब इस तरीके से ये कनेक्ट करने के बाद, स्पीकर कनेक्ट करने के बाद हमें जो स्पीकर का जो आउटपुट आ रहा है, जो एम्पलीफायर से जो स्पीकर आउटपुट आ रहा है, वो हमें रिले के पोल यानी कि कॉमन पॉइंट पर हमें लगा देना है। अब इसके बाद देखिए, हम 12 वोल्ट डीसी यहाँ पर रिले को ऑपरेट कराने के लिए जो स्पीकर प्रोटेक्शन का रिले है उसको ऑपरेट कराने के लिए सेपरेट 12 वोल्ट डीसी का इस्तेमाल कर रहे हैं और जिसका ग्राउंड और एम्पलीफायर के स्पीकर का ग्राउंड आपस में कनेक्ट होता है। अब ये पॉजिटिव सप्लाई हमें कनेक्ट करना है रिले के कॉइल के एक टर्मिनल के साथ। इस तरीके से अब रिले को ऑपरेट करने के लिए हमें एक ट्रांजिस्टर चाहिए। हमने यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर लिया जिसका नंबर है B D one thirty nine. यहाँ पर आप कोई भी एन पी एन ट्रांजिस्टर ले सकते हैं मीडियम पावर का। दोस्तों, इस रिले ड्राइवर ट्रांजिस्टर का एमीटर ग्राउंड से जुड़ा रहेगा और बेस पर सिग्नल जाते ही ये ग्राउंड यहाँ आ जाएगा और पॉजिटिव ऑलरेडी कॉइल पर है यहाँ पर, तो रिले एनर्जाइज हो जाएगी और कॉन्टैक्ट्स बनेगा। तो ये B D one thirty nine को ड्राइव करने के लिए हम एक एन पी एन ट्रांजिस्टर ले रहे हैं B C five four eight और B C five four eight का एमीटर इसके बेस से जुड़ा रहेगा। इस तरीके से जोड़ देना है। ये actually B C five four eight इस B D one thirty nine को ड्राइव करने के लिए है ताकि कम करंट पर भी B D one thirty nine easily drive हो सके। और इसका कलेक्टर और B D one thirty nine ये कलेक्टर आपस में जुड़े हुए रहेंगे और जो B D one thirty nine है उसके बेस से वन के का रेजिस्टेंस ग्राउंड से जुड़ा रहेगा। दोस्तों, वन के का रेजिस्टेंस इसलिए ज़रूरी है कि ताकि B D one thirty nine unnecessary conduct ना करे जब उसके बेस पे कोई सिग्नल ना हो। अब देखिए, B C five four eight इसके बेस पर हमें पॉजिटिव वोल्टेज लेके आना होगा। जैसे ही B C five four eight के बेस पर पॉजिटिव वोल्टेज आएगा ये B D one thirty nine को कंडक्ट कराएगा और यहाँ पर वन के रेजिस्टेंस उस समय लोड का काम करेगा, यानी कि जैसे इसके बेस पर सिग्नल आना बंद होगा ये वन के resistance B D one thirty nine को स्टॉप कराएगा। दोस्तों, ये 220 के रेजिस्टेंस लगाते ही ये B D one thirty nine conduct करने लगेगा, लेकिन हमें यहाँ पर डीले चाहिए होगा, यानी कि जैसे ही हम सप्लाई देंगे तो रिले तुरंत ऑन नहीं होनी चाहिए, उसमें हमें दो से चार सेकेंड का डीले चाहिए होता है। तो ये डीले ऐड करने के लिए हमें ये जो B C five four eight है इस ट्रांजिस्टर के बेस पर एक कैपेसिटर लगाना होता है। तो हमने यहाँ पर hundred U F sixty three volt का कैपेसिटर लगा दिया है।
तो ये कैपेसिटर चार्ज होने में टाइम लगेगा और जितना टाइम लगेगा मतलब तीन से चार सेकंड का टाइम लगेगा, इस वजह से इसके बेस पर तीन चार सेकंड बाद वोल्टेज डेवलप होगा और ये जो रिले है इस वजह से तीन या चार सेकंड के बाद में ऑन होगी। तो इस तरीके से हमें एक टाइम डिले मिल जाता है। लेकिन ये जो कैपेसिटर है इसे हमें डिस्चार्ज भी करना होता है, यानी कि हम पावर ऑफ करके दोबारा ऑन करेंगे तो ये तब तक कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाए। इसके लिए हम यहाँ पर एक 68 के का एक इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए एक रेजिस्टेंस लगा रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमें एक परफेक्ट डिले टाइम मिल जाएगा। अगर आप डिले टाइम बढ़ाना चाहते हैं तो 100 यूएफ की वैल्यू आप और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों हमने B C five four eight एक और एन पी एन ट्रांजिस्टर लिया है। अब ये ट्रांजिस्टर का काम है डी सी को सेंस करना है। देखिए हमारे स्पीकर लाइन पर जैसे ही डी सी वोल्टेज आ जाएगा तो हमें रिले को ट्रिप कराना है। तो यहाँ पर ये B C five four eight इसका आउटपुट जो है कलेक्टर से हमें मिलेगा और ये आउटपुट हमें यहाँ पर दे देना है। दोस्तों जैसे ही ये ट्रांजिस्टर डीसी वोल्टेज डिटेक्ट करेगा, यहाँ से जो आउटपुट मिलेगा इस पूरे रिले ड्राइवर सर्किट को चलाएगा और ये रिले ऑफ हो जाएगी। दोस्तों एम्पलीफायर के स्पीकर आउटपुट पर एसी वोल्टेज होता है, जबकि ट्रांजिस्टर डीसी पर काम करना है, इसीलिए यहाँ पर एक ब्रिज नेटवर्क बनाना है। ये 4148 इस डायोड से बनेगा ये ब्रिज नेटवर्क। अब इसमें एक सिरा इसका ग्राउंड से जुड़ जाएगा और दूसरा जो सिरा है हमें यहाँ पर 47 के के रेजिस्टेंस से जोड़ना है स्पीकर लाइन से। तो यहाँ पर 47 के के रेजिस्टेंस से जोड़ दिया है, ये यहाँ स्पीकर लाइन से कनेक्ट हो गया है। अब इसके बाद यहाँ से हमें आउटपुट मिलेगा पॉजिटिव एंड निगेटिव। तो जो पॉजिटिव आउटपुट है हमें इस ट्रांजिस्टर के बेस से जोड़ना है और जो निगेटिव आउटपुट है ये पॉजिटिव ये बेस से जुड़ गया और जो निगेटिव आउटपुट है यहाँ एमीटर से जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से जुड़ गया। अब इसके बाद देखिए दोस्तों जैसे ही इसमें कोई डीसी वोल्टेज आता है तो ये ट्रांजिस्टर कंडक्ट करेगा और आगे वाले सर्किट को ड्राइव करेगा। लेकिन यहाँ पर हमें एक बेस टू एमीटर एक डिस्चार्ज रेजिस्टेंस लगाना होता है। जैसे यहाँ पर लगा हुआ है बेस टू एमीटर, तो वैसे यहाँ पर लगाना है, यानी कि अननेसेसरी ये ट्रांजिस्टर कंडक्ट ना करे जब कोई डीसी वोल्टेज नहीं है। तो इसके लिए यहाँ पर 4.7 के रेजिस्टेंस लगा है। नेक्स्ट इसके बाद जो 47 के का रेजिस्टेंस यहाँ पर जो स्पीकर लाइन का एसी वोल्टेज ला रहा है, यहाँ पर हमें एक बाइपोलर कैपेसिटर लगाने की ज़रूरत है। तो देखिए यहाँ पर आप बाइपोलर कैपेसिटर जो है 50 माइक्रोफैराड का लगा सकते हैं, लेकिन 50 माइक्रोफैराड बाइपोलर कैपेसिटर मिलना मुश्किल है, इसीलिए आप 100 माइक्रोफैराड के दो कैपेसिटर इस तरीके से सीरीज़ में लगाएं। मतलब ये दोनों कैपेसिटर के निगेटिव निगेटिव टर्मिनल को आपस में जोड़ देना है और पॉजिटिव पॉजिटिव ये इस तरीके से जुड़ जाएंगे।
अब इसके बाद दोस्तों हमें थर्मल प्रोटेक्शन ऐड करना है। तो देखिए इस टाइप का थर्मल स्विच मिलता है मार्केट में दोस्तों, थर्मल स्विच टेम्परेचर के हिसाब से मिलता है। तो हमें जो थर्मल स्विच यूज़ करना है उसका टेम्परेचर 85 डिग्री सेल्सियस और वो नॉर्मली ओपन होना चाहिए, यानी कि 85 डिग्री सेल्सियस से अगर टेम्परेचर कम है तो वो स्विच जो है नॉर्मली ओपन होनी चाहिए। और 85 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा का अगर टेम्परेचर हो जाता है उसके बाद ही ये स्विच ऑन होनी चाहिए। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ये थर्मल स्विच दिखाई देती है। इसके दो टर्मिनल इस तरीके से बना रखे हैं मैंने। और दोस्तों आपको ख़ास बात ध्यान ये रखनी है कि जब 85 डिग्री सेल्सियस या उससे ज़्यादा का टेम्परेचर हो तभी ये स्विच क्लोज होनी चाहिए। तो दोस्तों थर्मल स्विच के दो पॉइंट्स होते हैं, आपको किसी भी एक पॉइंट पर एम्पलीफायर का प्लस सप्लाई जोड़ देना है। तो पॉजिटिव सप्लाई हमने एम्पलीफायर से जो आता है वो हमने इस पॉइंट पर जोड़ दिया, और जो दूसरा पॉइंट है 47 के रेजिस्टेंस लगा के स्पीकर के इस स्पीकर प्रोटेक्शन सर्किट के इस पॉइंट पर आपको जोड़ना है जहाँ पर डीसी सेंस होता है। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर जोड़ देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही थर्मली ये स्विच ऑपरेट होगा तो डीसी सप्लाई जो है 47 के रेजिस्टेंस से इस पॉइंट पर पहुँचेगी और ये रिले डीसी फॉल्ट पर ट्रिप होगी, यानी कि स्पीकर प्रोटेक्शन सर्किट को लगेगा कि डीसी फॉल्ट आ गया है, वो ट्रिप हो जाएगा। तो लेकिन थर्मली कब ट्रिप हुआ है ये पता करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक टेन के का रेजिस्टेंस लगाकर और एक एलईडी लगा देंगे। एलईडी का पॉजिटिव सिरा इस तरफ रहेगा और दूसरा सिरा एलईडी का ग्राउंड से जुड़ा रहेगा, यानी कि जैसे ही थर्मली ये स्विच ऑपरेट होगा, ऑन होगा, ये एलईडी ग्लो करेगा और हमें इस बात का पता चल जाएगा कि जो हमारा एम्पलीफायर जो ट्रिप हुआ है, स्पीकर प्रोटेक्शन रिले जो ट्रिप हुई है वो थर्मली ट्रिप हुई है। या तो दो तरीके से ट्रिप हो सकती है, या तो डीसी आने पर, स्पीकर लाइन पर डीसी आने पर, या फिर थर्मली ऑपरेट होने पे। तो आपको थर्मली ऑपरेट हुआ है कि नहीं ये पता चलेगा इस एलईडी को लगाने से। तो दोस्तों इस तरीके से सर्किट यहाँ कंप्लीट हो जाता है। लेकिन यहाँ एक ज़रूरी बात ये रह जाती है, जब भी, भी कॉइल ऑपरेट होती है, यानी कि रिले जब भी इस कॉइल को ऑपरेट कराएगा तो रिले के कॉइल से एक रिवर्स वोल्टेज आता है जो कि इस B D one thirty nine को ख़राब कर सकता है। इसके लिए यहाँ पर एक फ्री व्हीलिंग डायोड लगा दिया जाता है जिसका number one N four zero zero seven है। तो दोस्तों फिर चलते चलते आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस वीडियो को पूरा देखा। और अगर आप चाहते हैं कि इसका कुछ पीसीबी वगैरह भी बना दिया जाए छोटे रिले में और जिसमें कुछ एलईडीज़ भी डाल दिए जाएं तो वो भी हो जाएगा। तो मैं पीसीबी डिज़ाइन करके किसी नेक्स्ट वीडियो में आपके सामने लेकर आता हूं, जहां पर थर्मल प्रोटेक्शन के अलावा आप उसमें जो इंडिकेशन एलईडी है जैसे प्रोटेक्ट, क्लिप, सिग्नल, ये सब भी उसमें ऐड कर दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.